Hello guys, welcome back to our gardening channel Pramod Udyan. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको almanda plant की केयरिंग टिप्स के बता ऊपर एक वीडियो ये लाया हूँ, जिस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसका केयरिंग कैसे करना है। इसका देखिए, मेरा ये सिर्फ इतना सा छोटा सा मटका में लगा है, फिर भी देखिए कितना बड़ा प्लांट हो गया है, कितना अच्छा ग्रोथ इसमें है। तो अभी इसमें फ्लावरिंग आने का टाइम हो गया है, जैसे कि हमारा यहाँ प्री मानसून का बारिश शुरू हो गया है। तो अभी मैं इसको ऊपर से थोड़ा प्रून करूँगा, इसका, इसको फर्टिलाइज़ करूँगा, क्योंकि ये बहुत ही हेवी फीडर होता है। तो इसमें जो बॉन्समी फूल भी बहुत ही आते हैं, तो इसलिए ये बहुत ही हेवी फीड करता है। इसका रूट बाउंडिंग हो गया है। देखिए यहाँ पे गोबर का खाद कुछ लाया हूँ, जिसको इसमें भर दूँगा। और इसमें देखिए ये फ्लावरिंग आना का सिंबल है। इस सीज़न में अभी जो आने वाला मानसून का सीज़न होता है, तो आप इस सीज़न में बहुत ही ज़्यादा हार्ड प्रून नहीं कर, करना चाहिए प्लांट को, क्योंकि अभी इनका फ्लावरिंग का आना टाइम हो गया है। इसलिए इसको सिर्फ टिप से सॉफ्ट प्रूनिंग करें, ताकि इसमें बहुत सारे नए ब्रांचेस निकल पाए, ताकि इसमें नया नया बहुत ही फूल आए। इसीलिए सिर्फ ऐसे ही टिप से कुछ प्रून करना चाहिए। अभी मैं ये सारे टिप को प्रून कर दूंगा। देखिए, और यहाँ पे देखिए अभी कितने सारे मैं टिप्स निकालूंगा। मैं ये वाला टिप को प्रूनिंग नहीं करूँगा ताकि, क्योंकि मुझे अभी मेरे गार्डन में फ्लावरिंग चाहिए। तो ये सारे ऊपर के जो टिप्स है इसमें फ्लावरिंग अभी होगा, उसके बाद जब इसमें फ्लावरिंग ख़त्म होगा तो उसको भी मैं प्रून कर दूँगा, ताकि सेकेंड बार इसमें फ्लावरिंग आ जाए और ये वाले तभी तैयार हो जाएंगे तब तक के लिए। देखिए यहाँ पे मैं एक टिप्स छोड़ दिया हूँ। देखिए सारे टिप को प्रून नहीं करेंगे, कुछ कुछ को छोड़ देंगे, ताकि जो छोड़ा गया टिप्स होंगे उन पे फ्लावरिंग अभी आ जाएगा, और जो प्रून किया गया टिप्स है उनके बाद में फ्लावरिंग आएगा उन पे। तो देखिए अभी प्रूनिंग मेरे ऊपर से हो चुका है। देखिए अभी इसका देखिए रूट बाउंडिंग हो गया है ऐसे, तो इनको भी मुझे हटाना है। रूट बाउंडिंग को आपको हटाना चाहिए, ज़रूर चाहिए।
देखिए फ्रेंड्स, कैसे कितने सारे रूट्स बन गए थे ये। जितना भी प्लांट बड़ा सा प्लांटर लेंगे आपके प्लांट के लिए उतना ही अच्छा होगा। पर मेरे पास तो ये छोटा सा मटका था, इसमें मैंने लगा दिया था, तो क्या करूँ इसमें, इसीलिए रेगुलरली रूट को प्रून करना पड़ता है क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा रूट्स बनते हैं। और एक चीज़ यहाँ पे देखिए, मेरे माट यहाँ पे जो मटके में मिट्टी भरा हुआ है प्लांटर में, ये बहुत ही खुशबू है। देखिए कितना बड़ा बड़ा रूट्स हो गया है इसमें, बहुत सारे रूट्स इसका जो होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ होते हैं इनका फ्लावरिंग के टाइम पे। तो इसमें अभी मैंने लगभग थर्टी टू फोर्टी परसेंट मिट्टी निकाल दिया हूँ। तो अभी इसमें मैंने ये जो गोबर का खाद है ये भर दूँगा। प्लांट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे इसमें मिट्टी भर सकते हैं। जैसे कि मैंने इसमें सिर्फ दो तीन मुट्ठी खाद भरा हूँ, उसके ऊपर ये वाले जो कटे हुए रूट और उसके मिट्टी इसको भर दूँगा। ये अभी इसमें जो गल जाएंगे ये सारे रूट्स और इसमें जो फर्टिलाइज़र की तरह काम करेंगे। देखिए ये कितना इसका टहनी बड़ा हो गया है, इसीलिए ये इतना लटक रहा है। So now our plant is ready for blooming. तो और एक चीज़ इसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है, इसमें जो पानी का मात्रा देना। इसमें जो पानी जब भी ये प्लांट नीड करे, जब भी समर का सीज़न चल रहा है, तो इसलिए इसमें देखभाल करके ज़रूर पानी इसमें रेगुलरली वाटरिंग कीजिए, तो आपके प्लांट अभी बहुत ही फ्लावरिंग पे आएगा, हेवी फ्लावरिंग करेगा। सो, यहाँ ये था आज के लिए हमारा जो almanda plant के ऊपर केयरिंग टिप्स। इसको रख देते हैं यहाँ पे, और ये वाले देखिए। So it's ready now for flowering. तो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना, नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching Pramod Udyan.